सब्सक्राइब कीजिए फेक्टिव वर्ड यूट्यूब चैनल को और नौटिफिकेशन बेल को प्रेस कर औल सिलेक्ट करें जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नौटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके दुनिया के सबसे ताकतवर नेता जिस गाड़ी में सवारी करते है वो कई आम गाड़ी नहीं है उसका नाम है आर्मड लिमोजिन जिससे साल 2018 में अमेरिकी राश्ट्रपती के काफिले में शामल किया गया था अमेरिकी राष्ट्रोपति की कार जन्रल मोटर्स की कैडिलैक कमपनी की है जिसका मोडल लिमोजिन है करीब 11 करोड रुपे है इसे एक तरह से बंकर कहे तो गलत नहीं होगा इस कार को दी बीस्ट कहा जाता है जिसका मतलब होता है दानव ऐसा नाम इसलिए दिया गया क्योंकि ये कार हर तरह के हमले और परिस्थितियों को जहलने लायक बनाई गई है इस कार की अगर ताकत की बात करें तो इंजन से लेकर बोडी तक यह कार ऐसे धातों से बनाई गई है जिस पर बम, गोले और रोकेट का भी कोई असर नहीं होगा आज हम आपको इस कार की खासियत के बारे में बताने वाले हैं लेकिन उससे पहले आप लोग इस चैनल फैक्ट्यू वर्ड को सब्सक्राइब कर ले और साथी साथी इस बेल आइकन को प्रेस करें और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें चली जानते हैं सबसे पहले इस कार के इतिहास के बारे में अमेरिकी राष्ट्रपती की कार दुनिया के सभी राष्ट्रपतियों की कार के मुकाबले सबसे मजबूत होती है अमेरिका में वर्ष 2010 में इस कार को पेश किया गया था उस समय ततकालीन राष्टरपती Harbert Hoover ने अपनी पहली कार Cadillac को पेश किया था लंबे समय तक यह कार प्रियोग में लाई गई ट्रम्प से पहले ततकालीन राष्टरपती बराक उबामा Cadillac 1 कार से चलते थे बाद में ट्रम्प के राष्टरपती बनने के बाद 24 सितंबर 2018 को Cadillac 1 को Cadillac The Beast ने रिप्लेस कर दिया यह कार पिछली कार से ज्यादा आधुनिक है अभी तक कोई भी देश इस तरह की कार इजात नहीं कर सका है अब बात करते हैं इस कार के 8 इंच मोटी धातु से बने दर्वाजों की इस कार का गेट बोईंग 757 के कैबिन जितना वजनी होता है कार की दिवारे भी 8 इंच मोटी धातु से बनी होती है यही कारण है कि इस पर किसी भी परकार के हमले का असर नहीं होता इस कार का वजन करीब 6400 किलोग्राम होता है आप इस कार के वजन का अंदाजा ऐसे लगा सकते है कि ये कार एक सधरन ट्रक के वजन के बराबर होती है दोस्तो अब बात करते है इस कार की चेचिस के बारे में इस कार की लंबाई करीब दो SUV कार के बराबर है इसे ट्रक की चेचिस पर ही बनाया जाता है इसकी वज़े ये है कि इसका वजन अधिक होता है साथ ही इसमें कई तरह के आधुनिक उपकरण भी लगाये जाते है जिसका वजन काफी भारी होता है इसलिए ट्रक की चेचिस असानी से भार को उठा सकती है Cadillac के नीचे स्टील की 5 इंच मोटी पलेट लगाई जाती है जिससे जमीन के नीचे लगाई गई लेंड माइन का भी इस पर कोई असर नहीं होता है अब बात करते हैं इस कार की 5 लेयर से बनी खिडकी की The Beast की खिडकी काफी मजबूत होती है यह 5 लेयर से बनाई जाती है जिसमें Glass और Polycarbonate की लेयर होती है यह इतनी मजबूत है कि किसी भी बंदूग से चलाई गई गोली को अंदर आने से रोक सकती है यह इतनी मोटी है कि कार का ड्राइवर भी इसे सिर्फ 3 इंच तक ही खोल सकता है इसके कैबिन में संचार की सारी सुविदाय उपलब्ध है इसमें राष्ट्रपती की सीट पर एक सैटेलाइट फोन लगा होता है जिसकी लाइन अमेरिका के उपराष्ट्रपती और अमेरिकी रक्षा विबाग के मुख्याले पेंटागन से जोड़ी होती है दोस्तो कैमिकल अटेक से है सुरक्षित कार में हमले की स्थिती से निबटने के लिए अत्याधूनिक हतियार फिट रहते है इसमें शोटगंस, टीयर गैस, ग्रेनेट, लॉंचर भी फिट होते है इसके अलावा कैमिकल अटेक को लेकर भी इस कार में खास इंतजाम किये गए है ऐसी किसी परिस्थिती में यह कार पूरी तरह से सील हो जाती है जिससे इसके अंदर किसी भी तरह का कोई कैमिकल नहीं पोच्छ सकता कार में कई तरह की आधुनिक बंदूग के लगी रहती है और एक खास बंदूग होती है जो हमला करने वाले पर आग फैकती है कार में राश्टरपती के ब्लड ग्रूप से मैच करता हुआ ब्लड ग्रूप हमेशे एक रैफिज रेटर में रखा रहता है इस कार में ड्राइवर समेथ साथ लोग बैठ सकते हैं हर सीट को गलास के जरीए चेमबर के रूप में अलग कर सकते है इस गलास को उपर नीचे करने का बटन सिर्फ राश्टर पती के पास होता है दोस्तो अब बात करते हैं इस कार के टायर की इस कार के लिए ऐसे टायर बनाये जाते है जिसमें पैंचर ना हो अगर हमले या गोली बारी में ये टायर फट भी जाए तो पहिये में लगी स्टील करीम कार की रफतार को कम नहीं होने देती इस कार को चलाने वाला ड्राइवर CIA का ट्रेंड सीक्रेट एजेंट होता है ये ड्राइवर किसी भी हालत में कार को चलाने में सक्षम होता है ड्राइवर के कैबिन को काश से अलग रखा जाता है दोस्तो अब बात करते हैं ट्रंप के काफिले की ट्रंप की कार की तरह उनका काफिला भी बहुत खास है काफिले में सबसे आगे मोटर बाइक सवार होते है ये भी आधुनिक उपकरणों से लेस होते है आगे का रास्ता साफ करने की जिम्मेदारी इनी के पास होती है फिर पुलिस की BMW होती है और फिर अमेरिकी SUV और उसके पीछे दो लिमोजिन कारे चल रही होती है दोस्तो इन सब खासियत की वज़े से ही बीस को दुनिया की सबसे सुरक्षित कार कहा जाता है दोस्तो आपको इस कार की कौन सी खासियत सबसे अच्छी लगी हमें कमेंट बोक्स में जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें साथ ही मारे चैनल फैक्ट्यू वर्ट को सबस्क्राइब करें